पद संख्या छियालीस, विनय पत्रिका, राग रामकली। सदा राम जप राम जप राम जप राम जप राम जप मूढ़ मन बार बार। सकल सौभाग्य सुख खानी जिय जानी छठ मानी विश्वास वद वेद सारंग। कौशलेंद्र नव नील कंजावतनु मदन रिपु कंज हृदय चंचरीकम। जानकी रमन सुख भवन भुवनैक प्रभु समर भंजन परम कारुणिकम। दनुज वन धूम दूज पीन आजानुभुज दंड को दंडवर चंड बानम। अरुण कर चरण मुख नयन राजीव गुण अयन बहुमयन शोभा निधानम। वासना वृंद कैरव दिवाकर काम क्रोध मद कंज कानन तुषारम। लोभ अतिमत्त नागेंद्र पंचानन पंचाननम वक्तहित हरण संसार भारम। केशवम क्लेशहं केशवन्दित पद द्वन्द्व मंदाकिनी मूलभूतं सर्व सर्वदानंद संदोह मोहापहं घोर संसार पाथोदिपोतम। शोक संदेह पाथोद पटलानीलं पाप पर्वत कठिन कूलिश रूपम। संत जन काम दुख धेनु विश्राम प्रद नाम कलिकलुष भंजन अनुपम। धर्म कल्पद्रुमाराम हरिधाम पथि संबलम मूलमीदमेव एकं। भक्ति वैराग्य विज्ञान शमदान दम नाम आधीन साधन अनेकम। तेन तप्तं धूतं दत्तमेवाखिलं तेन सर्वं कृतकर्मजालं। येन श्रीरामनाममृतं पानकृतं निशमनवद्यमवलोक्य कालं। स्वपच खल भिल्ल यवनादि हरि लोकगत नाम बल विपुल मति मल न परसी। त्यागी सब आस संत्रास भव पास असी निशित हरि नाम जपु दास तुलसी।
अर्थात हे मूर्ख मन, सदा सर्वदा बारंबार प्रभु श्री राम नाम का ही जप कर, यह संपूर्ण सौभाग्य सुख की खानी है, स्रोत है, एवं यही वेद का निचोड़ है। ऐसा जी में समझकर, ऐसा हृदय में समझकर, मन मस्तिष्क में समझकर और पूर्ण विश्वास और श्रद्धा करके सदा श्री राम नाम कहा कर। कौशल राज श्री रामचंद्र जी के शरीर की कांति नवीन नील कमल के समान है। वे कामदेव को भस्म करने वाले शिव जी के हृदय रूपी कमल में रमने वाले भ्रमर हैं। वे जानकी रमण सुखधाम अखिल विश्व के एकमात्र ईश्वर समर में दुष्टों का विनाश करने वाले एवं परम दयालु हैं। वे दानवों के वन के लिए अग्नि के समान हैं। पुष्ट एवं घुटनों तक लंबे भुजदंडों में सुंदर धनुष एवं प्रचंड बाण धारण किए हैं। उनके हाथ, चरण, मुख एवं नेत्र लाल कमल के सदृश कमनीय हैं। वे सद्गुणों के स्थान एवं अनेक कामदेवों की सुंदरता के भंडार हैं। विविध वासना रूपी कुमुदिनी का नाश करने के लिए साक्षात सूर्य एवं काम, क्रोध, मद आदि कमलों के वन को नष्ट करने के लिए तुषार पाला है। लोभ रूपी अत्यंत मतवाले गजराज के लिए वनराज सिंह एवं भक्तों के भलाई के लिए राक्षसों को मारकर संसार का भार उतारने वाले हैं, जिनका नाम केशव है, जो क्लेशों के नाश करने वाले हैं। ब्रह्मा और शिव जी से जिनके चरण युगल वंदित होते हैं, जो गंगा जी के उत्पत्ति स्थान हैं, सदा आनंद के समूह, मोह के विनाशक एवं भयानक भव सागर के पार जाने के लिए जहाज हैं। श्री राम जी शोक एवं संशय रूपी मेघों के समूह को छिन्न भिन्न करने के लिए वायु रूप एवं पाप रूपी कठिन पर्वत को तोड़ने के लिए वज्र रूप हैं, जिनका अनुपम नाम संतों को कामधेनु के समान इच्छित फल देने वाला तथा शांतिदायक एवं कलयुग के भारी पापों को नाश करने में सानी नहीं रखता। यह श्री राम नाम धर्म रूपी कल्प वृक्ष का वाटिका बगीचा फुलवारी है। भगवान के धाम में जाने वाले पथिकों के लिए पाथेय तथा समस्त साधन एवं सिद्धियों का मौलिक आधार है। भक्ति, वैराग्य, विज्ञान, शम, दम, दान इत्यादि मोक्ष के अनेक साधन सभी इस राम नाम के अधीन हैं। जिसने इस कराल काली काल कलिकाल को देखकर नित्य निरंतर श्री राम नाम रूपी निर्दोष अमृत का पान किया, उसने सारे तप कर लिए, सब यज्ञों का अनुष्ठान कर लिया, सर्वस्व दान दे दिया और विधि के अनुसार सभी वैदिक कर्म कर लिए। अनेक चांडाल, दुष्कर्मी, भील एवं यौनादि केवल राम नाम के प्रचंड प्रताप से श्री हरि के परम धामों में पहुँच गए एवं उनकी बुद्धि, उनकी मेधा को विकारों ने स्पर्श भी नहीं किया। हे तुलसीदास, सारी आशा एवं भय को त्याग कर संसार रूपी बंधन को काटने के लिए पैनी तलवार के समान श्री राम नाम का सदा जप कर।